हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPPCS 2020 test series और ये ध्येय IAS की टेस्ट सीरीज है हमारी, ठीक है। और ये टेस्ट नंबर फाइव का फिफ्थ पार्ट है, इसके फोर्थ पार्ट आ चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो मेरे यूट्यूब के होम पेज पे जाएं, वहाँ से भी मिल जाएंगे और प्लेलिस्ट भी बना दी है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। वो क्वेश्चन देख लें तो इनसे जो कनेक्टिविटी है, ये जो क्वेश्चन हम आज सॉल्व करेंगे तो इससे अच्छी कनेक्टिविटी बन पाएगी, क्योंकि ये इन्वायरमेंट के जो कुछ टेस्ट सीरीज चल रही है तो इसमें वो सारे इंटरकनेक्टेड हैं थोड़ा सा, तो ये देख लेना आप लोग, ठीक है। तो चलते हैं वन ज़ीरो वन क्वेश्चन नंबर पे। तो इसमें कहा गया है कि वाष्पीकरण की दर बढ़ती है, तो फर्स्ट है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि से, बी है आर्द्रता में वृद्धि से, सी है पवन की चाल में कमी से या तापमान में आ, कमी से। तो इसका ऑप्शन ए सही है, क्योंकि जब पृष्ठीय क्षेत्रफल जब ज़्यादा होगा तो ज़्यादा वाष्पीकरण दर होगी, ठीक है, तो इससे बढ़ती है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है। होता क्या है कि जब वाष्पीकरण की प्रक्रिया कि ये वह प्रक्रिया होती है जिसमें कोई तत्व या यौगिक गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, तो इसके लिए जितना सरफेस ज़्यादा मिलता है उतना ही ज़्यादा वाष्पीकरण होता है, ठीक ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट पे। इसमें कहा गया है कि प्रकाश सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो फर्स्ट है कि कार्बन डाइऑक्साइड, सेकंड है अमोनिया और सी है कि आर्गन, डी है नियान। तो इसका डी ऑप्शन सही है, नियान का यूज किया जाता है। जो ये विसर्जन नलिकाएं होती है, ये विसर्जन जो लैंप होते हैं ना, प्रदीप्त लैंप बल्ब होते हैं, ट्यूबलाइट्स होते हैं और इमर्सन लैंप होते हैं, इनमें जो है ये नियान का यूज़ किया जाता है, जो सजावटी के रूप में प्रयोग किए जाते हैं ये सब, ठीक है। चलते नेक्स्ट पेज में कहा गया है कि यदि दो समतल दर्पण 30 डिग्री कोण पर झुके हों तो उनके मध्य में रखी हुई वस्तु पर बने प्रतिबिंबों की संख्या क्या होगी? तो ए ऑप्शन है पाँच, बी है ग्यारह, सी है दो और डी है अनंत। तो इसका ऑप्शन डी बी सही है, क्योंकि जो ग्यारह है, ग्यारह इसमें बनेंगे। होता क्या है कि जब ये एक फार्मूला होता है इसमें कि जब दो समतल दर्पणों के बीच कोई थीटा कोण होता है, उस पर जब कोई वस्तु रखी होती है तो उसके लिए एक सूत्र होता है, ये तीन सौ साठ डिग्री अपान थीटा कोण होता है, माइनस वन होता है, इससे निकाली जाती है ये दूरी। तो इसमें तीन सौ साठ को जो है तीस से आप डिवाइड कर दीजिए, थीटा कोण हमारा तीस हो गया, और इसको माइनस वन से कर देंगे तो ये ये हुआ, ये हुआ, इसका बारह तीन छत्तीस, तो बारह माइनस वन मतलब ये ग्यारह बचा, ठीक है। तो इससे निकाला जाता है, देख लीजिए आप। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता के माध्यम से सुमेलित करना, पहचान करना कि कौन सुमेलित है। फर्स्ट है सिटी स्कैन एक्सरे किरणें, क्या सिटी स्कैन में एक्सरे किरणें का यूज होता है। सेकंड है दूरसंचार में माइक्रोवेव तरंगे और सी है, थर्ड है कि टीवी प्रसारण में रेडियो तरंगे, तो ये तीनों सुमेलित हैं, ठीक है। तो इसका डी ऑप्शन सही हो गया हमारा। चलते हैं नेक्स्ट पर। इसमें कहा गया निम्नलिखित मिश्र धातुओं में किसमें तांबे की मात्रा सबसे अधिक है? फर्स्ट है जर्मन सिल्वर, बी है कांसा, और सी है गन मेटल, और डी है हमारा पीतल। तो इसमें सबसे ज़्यादा पूछा गया तांबा किसमें होता है, तो ये ऑप्शन बी हमारा सही है। ता, तांबा इसमें जो है अट्ठासी परसेंट होता है सबसे ज़्यादा, ठीक है, सबसे ज़्यादा तांबा इसी में होता है। और सेकेंड पोजीशन पे देखें तो गन मेटल में इसमें पचासी परसेंट होता है, और पीतल में अड़सठ परसेंट होता है, और ये जो जर्मन सिल्वर होता है इसमें पचास परसेंट होता है, ठीक है। और जो कांसा की बात करें ये किस किस धातु से मिलकर बनाता है, तो, तो ये तांबा और टीन से मिलकर बना होता है, ठीक है, तांबा और टीन से मिलकर बना होता है। पीतल की बात करें तो पिताजी हमने बताया था, पहले भी बता चुके हैं, तो पिताजी मतलब पीतल बनता है, पिताजी मतलब पीतल, तांबा और जस्ता, ठीक है, पिताजी तांबा और जस्ता से पीतल बनता है। और जो गन मेटल होता है इसमें तांबा, टीन, लोहा प्लस जस्ता चारों चीज़ें शामिल होती हैं इसमें। और ये जर्मन सिल्वर होता है, इसमें तांबा होता है प्लस निकिल होता है प्लस जस्ता होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। तो सबसे ज़्यादा हमारा कांसा कांसा में होता है अट्ठासी परसेंट, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताना है। फर्स्ट है लार में एमाइलेज और लाइसोजाइम नामक दो एंजाइम पाए जाते हैं। और सेकेंड है एमाइलेज को शर्करा में तोड़ता है, एमाइलेज स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है, जबकि लाइसोजाइम भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायता करता है। तो ये दोनों सही हैं, लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही है इसमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस खनिज की कमी से एनीमिया हो जाता है? तो ए ऑप्शन है मैग्नीशियम, बी है लोहा, सी है जस्ता और डी है सीसा। तो बी ऑप्शन सही है हमारा, लोहा की कमी से। एक्चुअली क्या होता है, जो ब्लड में जो हीमोग्लोबिन होता है उसकी कमी हो जाती है, उसमें जो है मेन तत्व होता है लोहा, इसी के लिए एनीमिया हो जाता है, मतलब खून की कमी हो जाती है उसमें, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पे। पानी को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला रासायनिक तरीका निम्नलिखित से कौन है? तो फर्स्ट है शीत निष्क्रियता, बी है उत्खनन, और सी है क्लोर क्लोरीनीकरण, और डी ऑप्शन है आयनिक आयन आईटीकरण अनाइटीकरण। तो इसका ऑप्शन सी सही है, क्लोरीनीकरण से जो है हम इसको दूर करते हैं, शुद्धिकरण करते हैं जल का। लेकिन इसमें कुछ बैक्टीरिया और वायरस भी होते हैं, उनका शुद्धिकरण करने के लिए इसमें और इसमें तत्व जो मिलाए जाते हैं उसमें होता है तुम्हारा क्लोरीन तो होता ही है फर्स्ट, ठीक है, क्लोरीन होता है, उसके साथ साथ हम ओजोन का यूज़ करते हैं और पोटेशियम परमैंगनेट का यूज़ करते हैं, तब पूरी तरह से जो है ये हमारा पानी शुद्ध होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किसका एक उत्पाद है? तो फर्स्ट है मैग्नीशियम का, बी है एल्युमिनियम का, सी है कैल्शियम का, डी है सोडियम का। तो ये बी ऑप्शन, सी ऑप्शन सही है, कैल्शियम का होता है। और इसका जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है इसका सूत्र होता है सी ए एस ओ फोर का S O four N two half H two O, ठीक है। तो ये सूत्र याद रखना, बहुत जल्दी जो है फ्रिक्वेंटली पूछ लिया जाता है इसको, ठीक है, ध्यान रखना इसे। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि रामसर कन्वेंशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो फर्स्ट है ओजोन क्षरण से, बी है मरुस्थलीकरण से, सी है आर्द्रभूमियों से, डी है ग्रीन हाउस गैस से। तो इसका ऑप्शन सी सही है, आर्द्रभूमियों से संबंधित है। और ये है क्या, इसमें आर्द्रभूमियों को सुरक्षित रखने के लिए ये एक कन्वेंशन है, ठीक है। उनकी रक्षा की बात करती है जो इतनी तेज़ी से ख़त्म हो रही हैं। और इसमें होता क्या, इसका स्थापना जो है 1971 में इस समिट का किया गया था ईरान के शहर में, इसीलिए इसका नाम रामसर कन्वेंशन कर दिया गया, क्योंकि ये ईरान का एक शहर था, वहीं समिट हुई थी, वहीं इसकी स्थापना हुई थी, इसीलिए रामसर नाम रख दिया गया इसके ऊपर, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यूएनसीडी के संदर्भ में निम्नलिखित कथन सत्य कथन चुने। तो फर्स्ट है मरुस्थलीकरण को रोकने के में स्थानीय लोगों की भागीदारी को प्रोत्साहित करने हेतु ऊर्ध्वगामी उपागनों उपागमों के लिए प्रतिबद्ध है। सेकेंड है कि इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानबे में हुई थी। तो ये दोनों सही हैं, क्योंकि ये जो ऑप्शन सी सही है इसकी। और ये जो यूएनसीडी की बात करें तो ये होता है United Nation Conference on Combat Desertification, और इसकी समिट अभी इंडिया ने होस्ट की थी इस बार, तो इसीलिए ये न्यूज़ में है, इसलिए इसको ध्यान रखना, ये कमी ये पूछी जा सकती है, ठीक है। चलते जो जो मरुस्थलीकरण की रोकने पे विचार करती है कि मतलब मरुस्थलीकरण को कम किया जाए और भूमि को जो है कृषि योग्य बनाया जाए, उसके लिए काम करती है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस बार इंडिया ने ही होस्ट किया है इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। तो निम्नलिखित में से किस एक पर वायु प्रदूषण को सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है? तो अमरबेल है फर्स्ट ऑप्शन, बी है फर्न, सी है मनी प्लांट, डी है लाइकेन। तो ऑप्शन डी सही है, लाइकेन। ये लाइकेन जो है अति संवेदनशील होते हैं प्रदूषण के परिप्रेक्ष्य में, इसीलिए जो ये बहुत जल्दी जहाँ जरा सा भी प्रदूषण होता है तो ये गायब होने लगते हैं वहाँ से, इसीलिए इनको जो है सर्वाधिक प्रमुख सूचक कहा गया है ये, ठीक है। इन्हें जैविक सूचक भी कहा जाता है प्रदूषण का, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा एक जैव उपचार की स्वस्थानीय मतलब इन सिटू इन सिटू पद्धति है, तो इसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट है बायोपाइल्स, बी है बायो बायोवेंटिंग, सी है बायो स्टिमुलेशन और डी है जैव छिड़काव। तो इसके बारे में बताना है। तो इसका ऑप्शन जो है जो जो स्वस्थानीय पद्धति नहीं है इसके बारे में पूछा, तो ये ए ऑप्शन जो है सही नहीं है। जो बायोपाइल्स होता है ये स्वस्थानीय नहीं है, ये एक सीटू है, मतलब आज स्वस्थानीय मतलब बाहर ले जाकर उसको रिमेडी रिमेडिएशन उसका किया जाता है, मतलब जैव उपचार किया जाता है। जैसे कोई पॉल्यूशन वगैरह है तो उसको उसके स्थान पे ना उसका रिमेडिएशन किया जाए, उसे दूसरी जगह ले जाकर तब उसे रिमेडिएट उसका उपचार किया जाए। और इन सिटू में क्या होता है कि जहाँ पे वो प्रदूषण या वो जो समस्या है उसी का वहीं पे निदान कर दिया जाए तो वो इन सिटू होता है, मतलब स्वस्थानीय होती है। तो इन सिटू में बात करें तो ये बायो वेंटिंग आता है, जैव छिड़काव आता है, क्योंकि देखो जैव छिड़काव जहाँ होगा वहीं किया जाएगा, बायो वेंटिंग भी वही होगी, बायो स्टिमुलेशन भी होगा। और ठीक है, इसके साथ साथ जो जैव आवर्धन होता है वो भी इसी इन सिटू के अंतर्गत आता है, ठीक है। और जो बायोपाइल्स जो ये मतलब एक्स सीटू है, इसके अंतर्गत देखो बायोपाइल्स आता है। बायोपाइल्स के साथ साथ लैंड फार्मिंग आती है, क्योंकि देखो वो किसी स्थान पे ले जाके किया जा सकता है। कंपोस्टिंग होती है, देखो किसी कचड़े उचड़े को देखो हम किसी अलग जगह पे ले जाके वहाँ करते हैं। और बायोरिएक्टर ये भी जो है ये होते हैं एक एक्स सीटू के, ठीक है। तो इनको याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किसके द्वारा होने वाली बीमारियों के उपचार हेतु सब सल्फा औषधि का प्रयोग किया जाता है? ए ऑप्शन है जीवाणुओं के लिए, बी है विषाणुओं के लिए, सी है प्रोटोजोआ और डी है विटामिन के लिए। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जीवाणुओं के लिए सल्फा ड्रग्स यूज की जाती है। चलते नेक्स्ट पे। निम्नलिखित में से कौन एक जल जनित बीमारी नहीं है ये बताना है। तो फर्स्ट है हैजा, बी है पीलिया, सी है मलेरिया और डी है टाइफाइड। तो सी ऑप्शन इसका सही है, मलेरिया नहीं है, क्योंकि मलेरिया एक प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से होता है, इसलिए ये मलेरिया नहीं है जीवाणु जल जनित बीमारी, लेकिन हैजा, पीलिया और टाइफाइड ये तीनों बीमारियां हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में कहा गया है कि निम्न समुद्र में जल का घनत्व बढ़ना सूचक है। तो ए ऑप्शन है लवणता की कमी से, बी है लवणता में वृद्धि से, सी है गहराई में वृद्धि से, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका बी ऑप्शन सही है, क्योंकि जब लवणता में वृद्धि होती है तभी तो घनत्व बढ़ेगा, क्योंकि जब पानी कम होगा तो मतलब उसका घनत्व बढ़ने लगेगा। जैसे वाष्पोत्सर्जन जहाँ पर ज़्यादा होता है वहाँ उसकी जो है घनत्व बढ़ जाता है पानी का, क्योंकि पानी उड़ जाता है, उसमें जो मटेरियल होता है वो पास पास आने लगते हैं। तो ये जो लवणता में वृद्धि का सूचक होता है घनत्व का बढ़ना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित जलवायु सम्मेलनों में से किस एक में हरित जलवायु कोष स्थापित करने का निर्णय लिया गया? तो फर्स्ट ऑप्शन है डरबन सम्मेलन, बी है कानकून सम्मेलन, सी है वार्सा सम्मेलन, डी है दोहा सम्मेलन। तो इसका ऑप्शन बी सही है, जो कानकून सम्मेलन हुआ था 2010 में मैक्सिको में, ठीक है, मैक्सिको में हुआ था, उसी में ये निर्णय लिया गया था। और ये जो U N triple S C का होता है, U N F triple S C का जो सम्मेलन होता है, conference of party C O P sixteen number की एक पार्टी थी, ठीक, उसी में ये किया गया था हरित जलवायु कोष का, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है ये बताना है। तो फर्स्ट है यह प्रशीतकों के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, बी है ग्रीन हाउस गैस प्रभाव में योगदान नहीं देती, या समताप मंडल में ओजोन घटाने में उत्तरदायी है, या निचले यह निचले वायुमंडल में अक्रियशील गैस, अक्रियशील है। तो ये बी सही नहीं है इसका, क्योंकि ये योगदान देती है। ग्रीन हाउस गैस तो है ही है, ये इम्पोर्टेंट है ये, ठीक है, क्योंकि ये ओजोन को हटाती है, ओजोन जो लेयर होती है उसको नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। तो जो अल्ट्रावायलेट किरणें पृथ्वी पर आती हैं तो उससे हमको नुकसान होता है और वो मतलब पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ा देती हैं, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। चलते नेक्स्ट पे। अनुक्रमण मतलब सक्सेशन में सबसे निर्णायक भूमिका कौन अदा करते हैं? तो फर्स्ट है मृदा, बी है समुदाय, सी है जलवायु और डी है जैविक घटक। तो इसका सी ऑप्शन सही है, क्योंकि जलवायु ही तो सबसे ज़्यादा मतलब ये काम करती है। क्योंकि देखो पहले क्या था कि पृथ्वी पर कोई जीव नहीं था, फिर समुद्र में जीव की उत्पत्ति हुई, उसके बाद पृथ्वी पर जीव की उत्पत्ति हुई और फिर वो बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए। तो उसका क्या कारण है? जलवायु में परिवर्तन होता गया। अब देखो पहले लोग शिकार करते थे, उसके बाद एग्रीकल्चर करना सीखे, तो ये सब धीरे धीरे परिवर्तन हो गया, आग की खोज हुई, सब मतलब फिर ये धीरे धीरे ये जलवायु में ही परिवर्तन होता गया और आज देखो इतना डेवलप है कि हम लोग इतने सब भी हो गए हैं। तो ये हमारा जलवायु का ही सब प्रभाव है। अब भी देखो जलवायु का ही प्रभाव है कि सक्सेशन, जब देखो इतना ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये तो आप लोग देख ही रहे हैं, ये जो कोरोना का वायरस जो आया हुआ है ये भी जलवायु परिवर्तन का ही तो कारण है। तो ये ये सक्सेशन का ही पीरियड चलता रहता है अपना, ठीक है। तो चलते नेक्स्ट पे। इसमें निम्नलिखित में से किस एक निम्नलिखित में से किस एक की उपस्थिति के कारण फोटोक्रोमेटिक कांच धूप में स्वतः काला हो जाता है? तो ए ऑप्शन है कोबाल्ट ऑक्साइड, बी है सिलेनियम ऑक्साइड, सी है सिल्वर ब्रोमाइड और डी है क्यूप्रस ऑक्साइड। तो इसमें यह बताना है कि कौन सा हमारा मतलब जो क्रोमेटिक कांच होता है वो स्वतः जो धूप में काला हो जाता है। तो इसका ऑप्शन सी सही है, जो सिल्वर ब्रोमाइड के कारण जो है ये स्वतः धूप में काला हो जाता है, फोटोक्रोमेटिक कांच। चलते नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में कहा गया है कि उत्क्रमण के बारे में, उत्क्रमण अनुले अनुले अनुलेखन क्रिया है। तो आरएनए से आरएनए से आरएनए का निर्माण, बी है डीएनए से डीएनए का निर्माण, सी है डीएनए से आरएनए का निर्माण और डी है आरएनए से डीएनए का निर्माण। तो डी ऑप्शन सही है। जो ये आरएनए होता है, आरएनए आरएनए से जब डीएनए बनता है तो इसी को कहते हैं उत्क्रमण अनुलेखन। और अगर जो डीएनए से डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए बनता है, इसे कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, मतलब अनुलेखन केवल, ठीक है। ये ट्रांसक्रिप्शन, ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है, आरएनए से डीएनए बनना और डीएनए से आरएनए बनना, ये रिवर्स ट्रांस ये ट्रांसक्रिप्शन होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। रक्त समूह ओ में कोई एंटीजन नहीं होता है और आरएच फैक्टर सर्वप्रथम अफ्रीका के एक मानव में खोज की गई थी। तो ये गलत है, मानव में नहीं, ये रिसिस बंदर था, उसमें रिसिस बंदर था, उसमें खोज की गई थी।
और ये जो रिसस बंदर था इसके जो रक्त में इसकी खोज की गई थी। और ये लाल रक्त कोशिकाओं जो ये आर एच फैक्टर होता है ये लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर पाया जाने वाला एक प्रोटीन होता है, ठीक है। तो इसकी खोज जो है इन ये दोनों सही है हमारे, तो एक और दो सही हो गया, एक और दो ए ऑप्शन सही है इसका। चलते हैं नेक्स्ट पे। टिटनिस टीका गहरी चोट के मामले में व्यक्ति को दिया जाता है, यह एक है तो डीएनए वैक्सीन है, बी है रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन है, सी है सब यूनिट वैक्सीन है या टॉक्साइड वैक्सीन है। तो डी ऑप्शन सही है इसका, ये टॉक्साइड वैक्सीन है। ये क्या करता है कि जो गहरी चोट लगी होती है तो शरीर को जो है रोग प्रतिरोधक में जो उसकी क्षमता होता है उसको बढ़ाने में मदद करता है जो ये टिटनेस का टीका होता है, इसीलिए टॉक्साइड वैक्सीन दी जाती है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि स्वच्छ जल जल समुदाय में लैंटिक आवास का उदाहरण है। तो ए ऑप्शन है तालाब एवं दलदल, बी है झरना एवं नदी, सी है तालाब एवं नदी और डी है उपरोक्त सभी। तो इसका ऑप्शन ए सही है। जो लैंटिक आवास होता है इसमें तालाब और नदी आते हैं, इसके साथ साथ तुम्हारा ये रहता है जो झील और आर्द्र भूमियाँ रहती हैं ये भी इसी लैंटिक आवास में होती है। लैंटिक आवास होता क्या है एक्चुअली? एक्चुअली ये होता है जो हमारा जल होता है जो स्थिर होता है, जिसका कहीं से बहाव नहीं होता, उन्हें लैंटिक आवास में रखा रखा जाता है। और एक होता है ले, लेटिक आवास, लैटिक आवास, ठीक। लैटिक आवास में किसको रखा जाता है? जो मतलब जल बहता रहता है, जो जल बहता रहता है उसे लैटिक, और जो नहीं बहता है, जो स्थिर रहता है उसे लेंटिक में। लेंटिक में तुम्हारे तालाब, दलदल, झील और ये तुम्हारे आर्द्रभूमियाँ ये आती हैं। और लैटिक आवास की बात करें तो इसमें नदी आती है, झरना आते हैं, और ये नदी झरना उसमें आते हैं, ठीक है, लैटिक आवास में, इसको याद रखिए आप। नेक्स्ट में भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षावन किन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? फर्स्ट है पश्चिमी घाट, बी है असम, सेकंड है असम, थर्ड है तमिलनाडु। तो ये तीनों सही हैं क्योंकि तीनों क्षेत्रों में पाए जाते हैं हमारे उष्णकटिबंधीय वर्षावन, ठीक है। इसके साथ साथ अंडमान और निकोबार में भी पाए जाते हैं। तो ये उष्णकटिबंधीय वर्षावन। तो गाइज हमने अपने ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करके प्रेस आई प्रेस आई बेल आइकन पे प्रेस कर लें, ताकि जो भी मैं वीडियो अपना लोड करूं वो आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू. बने रहिए हमारे साथ अगले वीडियो में, अगले 25 क्वेश्चनों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।